हाई आज की डेट में जहां दूसरी आटो मोबाइल कमपनी आपको फ्रंट वील ड्राइव सब 4 मीटर SUV आफर कर रही है वहां महिंद्रा आज भी आपको रियर वील ड्राइव के साथ लैडर ओन फ्रेम चेसिज आफर कर रहा है यह हमारे पास महिंद्रा की आइकॉनिक बोलैर नाम को डिजर्व करती है या फिर नई ओके सू गाइज है जो अब यह मारे पास बेरियंट है यह ऐसका एनटनन वीरियंट इससे नीचे आपको जो लियरियंट मिलते हैं इसके वह मिलते है एन-8 एइन-स से नीचे-एन-4 इसकी एक शोर्म कॉस्ट आपको अब अपनी स्क्रीन पर मिल रही होगी हमेशे के तर्व वीडियो की स्टार्टिंग करेंगे इसकी कीज से तो कीज आपको बोलेर और नियो की कुछ इस ताइप की मिलती है यह आपको मिलता है लॉक बटन यहाँ पे आपको मिलता है इसका अनलॉक बटन और यह इसका अलाम का बटन बात करेंगे इसके एंजन की तो मैं एक बार आप आपको इसका एंजन चेक आउट कराके दिखाता हूँ So guys, Bolaire और New में आपको मिलता है 1.5 लिटर का तर्बो चार्ज डिजल एंजन जो कि महिंदरा का M-Hawk 100 डिजल एंजन है ये 1.5 लिटर का डिजल एंजन जो है वो प्रोडूस करता है एराउंड 100 बहप of power and 260 Nm of torque साथ जी साथ महिंदरानेश में VGT Turbo Chargers का भी यूज़ किया है जिसकी वज़े से lower down lag जो होगा इस एंजन का तो काफिया तक reduce किया जा सकता है So guys, बात करें इसके front profile की तो front में जो आपको headlights मिलती है इसकी उसमें N10 मिरिट में उपर दिये गए है LED DRLs उसी के साथ integrated है आपको indicators और इसके halogen lamps Headlights की नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेंगे इसके fog lamps जो की halogen unit है अब grill की बात करें तो grill यह आपको iconic bolero type की लगती है जो कि अब यह हमारे सामने है यहाँ पर आप check out कर सकते है कि इसकी grill काफी हर तक आपको classic bolero की याद दिलाएगी Chrome से finishing दिखेंगे यहाँ पर जो कि इसे थोड़ा सा up market look देती है यह तो बात हुँ इसकी front profile की अब हम चलते हैं इसकी side profile में सबसे बात करें इसकी side profile की side में आपको मिलते हैं सबसे पहले 15 inches के alloy wheels wheel arch की side में देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलते हैं इसकी body cladding जो कि इसे थोड़ा tough look देती है A pillar की नीचे आपको indicators मिलते हैं इसके और indicators क्योंकि यहाँ पर दिये गए हैं इस वज़े से ORVM's पर आपको indicators नहीं मिलेंगे यह जो ORVM's है वो internally adjustable है braking की बात करें guys तो front में आपको इसके मिलते हैं disc brakes and rear में आपको मिलते हैं drum brakes बात कर अगर इसके door handles की तो कुछ इस type के door handles मिलते हैं black clad में और यह है इसका interior जो कि मैं आपको अभी थोड़े देर बाद check out कराऊंगा अब car में enter करने के लिए हमें यहाँ पे एक foot stepper दिया गया है जो मैं यहाँ से ऐसे compare रखके इसमें enter कर सकता हूँ easily side profile की बात करें तो यहाँ पे भी आपको इसकी body cladding मिलती है और साथ जाथ नीचे की side भी आपको यहाँ पे body cladding का use किया गया है अगर बात करें इसके fuel lid की तो fuel lid आपको दी गई है इसकी right side में जो की आपको यहाँ पे दी गई है बड़ी size की आपको यहाँ पे fuel lid देखने को मिल रही है अब हम चलते हैं इसकी rear profile में तो rear में आपको जो tail lamps मिलती है इसकी वो normal एक bulb है LED नहीं है नीचे की side आपको यहाँ पे turn indicators दी गए है और साथ इसक reverse light भी आपको यहाँ पे मिलती है doors का handle यहाँ पे दिया गया है open में यहाँ से कर सकता हूं से 385 liters का है आपको massive boot space मिलता है बट वो boot space तभी आपके लिए usable होगा जब आप इन डो को down कर देंगे अभी यह last key row इसकी उपर है तो अब हम चलते हैं इसके अंदर यह है आपको foot stepper और यहाँ से मैं गया अंदर easily मैं यहाँ पे enter हो चुका हूं space यहाँ पे बात करें तो दो लोगों के लिए perfect है under the support obviously यहाँ पे हमेशा की तरह कमी है और मेरी height जैसा person भी 5 feet 9 inch वाला person भी यहाँ पे अराम से अपनी long genus पे 1-2 hour सक बैठ सकता है despite कि यहाँ पे आपको under the support कम मिल रहा है बागी आप चाहे तो इस seats को lift भी कर सकते हैं इसके boot space को बढ़ाने के लिए यहाँ से इसका seats हो गई उपर और यहाँ पे हो गया इसका boot space थोड़ा सा enhance but if frankly speaking अगर आप इस car को purchase कर रहे हैं तो आप seats को उपर करेंगे क्यों आप 7-seater के यहाँ पे मज़े लेंगे और long genus पे जाएंगे spare wheel guys आपको यहाँ पे दिया गया है bolero की new badging आपको यहाँ पे देखने को मिलती है इसके spare wheel में और guys यह जो spare wheel है वो इसके alloy wheels के जितना ही है जो की है 15 inches का but of course यह आपको steel rim में मिलेगा rear में आपको इसके parking sensors देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे bumper पे यह बात करें अगर इसके drive train की तो bolero new एक rear wheel drive सब 4 meter SUV है इस चीज का पता आपको तब लगेगा जब आप car की under body चेक करेंगे और rear में आपको इसका differential देखने को मिलेगा इसके लगा guys महिंदर अपनी bolero new में multi-terrain technology भी आपको offer करता है जिसे हम MLD के नाम से भी जानते है यानि mechanical locking differential जो कि तब बहुत ज़्यादा use में आता है जब आप अपनी car से off-roading करते हैं या ज़्यादतर उसे rural areas में drive करते हैं बट ये जो multi-terrain technology यानि MTT feature है वो आपको सिर्फ महिंदर बोलेरो new के N10 optional variant में available है इसके अलागा guys bolero new based है सेम उसी platform पे जिस पे बेज़ड है महिंदरा की scorpio and thar defonger आपको यहाँ पे मिलता है और साथ ज़्याद rear wiper and washer भी आपको इस N10 वाले variant में दिया गया है ये आपको wiper मिलता है ये washer दिया गया है ओके तो guys ये था bolero new का एक exterior का profile अब हम चलते हैं इसकी front row में और check out करते हैं कि वहाँ पे क्या-क्या features आपको देखने को मिलते हैं ओके, so guys अभी आगया bolero new के interior में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि महिंदरा का आपको यहाँ पे steering wheel देखने को मिलता है जैसे कि आपको महिंदरा की दूसरी cars में मिलता है left side में आपको यहाँ पे मिल रहे हैं इसके audio and voice controls के buttons and right side में आपको cruise controls भी दिया गया है इस antenna variant में infotainment system की बात करेगा इस तो आपको यहाँ पे 7 inch का touchscreen infotainment system देखने को मिलेगा इससे नीचे जो भी variant आएगा N8 and N4 उसमें आपको touchscreen नहीं मिलेगा देखने को hazard light up को यहाँ पे मिल रहे है AC की controls यहाँ आपको देखने को मिल रहे है guys इसमें आपको AC में एक eco mode भी दिया गया है इस button को हम press करके AC के eco mode को on कर सकते हैं यह बात करते हैं transmission की तो guys Bolero Neo में आपको currently 5 speed का manual transmission ही देखने को मिलता है आपको याद होगा कि इससे पहले आपको इसकी predecessor जो थी वो थी TUV 3OO उसमें आपको एक automatic transmission भी मिलता था but currently Mahindra ने Bolero Neo में इस automatic transmission को नहीं दिया है इस वज़े से अगर आपको Bolero Neo लेनी है तो आपको सिर्फ डीजल एंजन के combination के साथ यही 5 speed का manual transmission मिलेगा यहाँ पे आपको storage places दिये गए है काफी सारे यह आप check out कर सकते हैं आपे power windows के control जैसे की Mahindra की cars में होते हैं यह मैंने करा इसे press और यहाँ से होगी इसकी windows down अगेन आपको यहाँ पे तो bolero new में आपको top model में भी सिर्फ दो यह airbags देखने को मिलते हैं साथ साथ आफ कोर्स आपको ABS with EBDB इसमें आपको देखने को मिलेगा IRVM की बात करें गाई तो यह आपको IRVM देखने को मिल रहा है और यह आपको manually adjustable है co driver seat में आपको मिलेगा speaker system की बात करें गाई तो इसमें आपको 4 speaker and 2 tweeters देखने को मिलते हैं इससे नीचे जो आपको variant आता है N8 variant उसमें भी सेम यही चीज़ है 4 speaker and 2 tweeters ORVM के control से यहां पे आपको दिए गए यह आपको ORVM से यहां से आप control कर सकते हैं इसमें आपको आटो फोल्डिंग का option नहीं दिया गया सिर्फ आप इन ORVM को adjust कर सकते हैं ओके इससो गईज मैं आ गया हूँ Bolero New की rear seat में यहां पे आप देख सकते हैं seat comfort बहुत ही जबरदस्त है shoulder room इतना जदा है कि शायद मेरी height का यहां पर person अगर बैठे या मेरी body style का person बैठे तो मेरी ख्याल से यहां पर 4 लोग भी आप बैठ सकते हैं but of course यह 4 लोगों के लिए नहीं बनी है seat आपको यहां पर 3 clip perfect है यहां middle में है जैसी मैं आता हूँ तो यहां पर आपको ना कोई floor पर transmission tunnel देखने को मिल रही है ना इस floor पर कोई और hump देखने को मिल रहा है seat बिल्कुल comfortable है अब overall guys जो इसकी cabin ambience की बात करें तो bolero classic या scopio आप किसी को भी ले लो एचीज महिंदर की cars में जो common है वोई यह है कि आपको इनकी cabin में जो कि मैंने आपको ओल्रीडी चेक आउट की है इसे मैंने भी close किया है पर यहां से आप इसे open कर सकते है armrest आपको यहां पर देखने को मिलती है इसकी second row में और इस armrest में आपको कोई भी cup holder देखने को नहीं मिलता है cabin की lights यहां पर दी गई है यह जो lights है वो normal bulb है LED नहीं है बाकि doors पर आपको यहां पर मिलेंगे इसके power windows की controls यह आपको door locks मिलता है grab handle, speaker system जैसे कि मैंने आपको बताया 4 speaker, 2 twittles मिलते है इसमें आपको अब बात करते हैं एक main doubt की bolero new के आने के बाद जो classic bolero है वो बंद हो जाएगी या फिर नहीं उसके लिए हम बात करने चाहेंगे महिंद्रा के salesperson से जो के मैं better guide कर पाएंगे इस चीज़ पे महिंद्रा नमस्कार मेरा नाम मोहमद इंफाल है और मैं concept महिंद्रा में working हूँ corporate sales consultant ने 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 देखे ऐसा कुछ नहीं है जो हमारी classic Bolero जैसे चलती भी आई है और ऐसी ही चलती रहेगी और कोई भी plan नहीं है महिंद्रा का के उसको बंद करें वो जैसे sale में थी अभी भी ऐसी ही sale में रहीगी और यह जो बलेरो नियो है थोड़ा advanced version है तो दोनों गाड़िया हम साथ के साथ उसको सेल करेंगे गड़ी के इंजन के बारे में एम हॉक हिंजन है जो की 1.5 लीटर के इंजन है की पावर हंडेट भी है और 260 एनम का टॉर्क है अगर हम परफॉमेंस की बात करें तो पावरफुल है गड़ी किसी भी ट्रेंड पर आप ले जाके उसको यूस कर सकते हैं क्या है आप हिल एरिया पर जाएं क्या है प्लेइन पर चलाएं दोनों में आपको काफी अच्छी परफॉमेंस देगी गाड़ी यह भी पूरी टफ गाड़ी बनाई है एक तरह से ठीक है तो आपको कोई भी डाउट्स है सर अपना नंबर आप एडर्स बता दीजी एक शोरूम का कुछ यह मैं हूं कॉंसेप्ट आउट्मबाइल प्राइवेट लिमिटेड ए 9 सेक्टर 2 एंडर्स है नॉइडा में मेरा नाम मोहमद इंफयल है आप एक बार फेछण में कर सकतirie है माव कि noise सब्सक्राइव कर सकते हैं अगर आप डैली एंचे कोमें बता सकते है एक बार सभी से रीकवेस्ट यह के के चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें थेंककि तैनकियू समयआ हो